बताओ तुम्हारा फरमान पाकिस्तान से आता है क्या? तो मुझको इशारा यूं कर रहा है कि मतलब चुप हो जाओ, चुप चुप ऐसे। मैंने कहा ओए मुझे चुप चुप मत करना, यहीं तेरे को मार के फेंकूंगी, समझे। उसके बाद में फिर और पब्लिक भी थी तो उसके बाद वो हट गया जल्दी से, ऐसा गायब हुआ कि पता भी नहीं चला। उस समय तो जो है आ, यही राहुल गांधी आलू से जो है सोना उगा रहे थे। आज क्या हुआ? किसानों को बोले भाई परेशान ना हो, हम आलू से सोना आज भी उगाएंगे, तुम लोगों के साथ मिलके उगाएंगे, हैं।
जी।
आप आंदोलन को और भड़का रहे हो, हवा दे रहे हो इसमें, क्योंकि बिचौलियों को सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है और बिचौलिए जो है वो नहीं चाहते हैं कि इस तरह से ऐसा हो जाए और जो है सरकार के हाथ में राशन पानी चला जाए, हाथों बीच में से हमारा कहाँ हिस्सा जाएगा।
जी।
आपको टॉन्टिंग उल्टे सीधे करेगा, ठीक है, आपके लिए उल्टे सीधे वो। लेकिन आज तक मैं बता दूं, राजनीति में मैंने कभी बचपन से आज तक ये नहीं देखा, इतनी गंदी राजनीति नहीं देखी जितनी गंदी राजनीति अब चल रही है।
जी।
और कांग्रेस ने इतना गंदा, इतना घृणित काम किया, ये तो इटली में होता होगा लेकिन ये भारत में इस तरह से कभी नहीं हुआ। उन किसानों को ये नहीं मालूम है कि हमारी ही जमीन इन लोगों ने कब्जा करी थी, उठा करके लगा दें, सुप्रीम कोर्ट में लगा दे, रिट याचिका दायर कर दे, अपने आप पता चल जाएगा।
जी जी जी।
वाड्रा से एक एक जमीन, एक एक इंच की जमीन ना कोर्ट निकलवा ले तो कहिए, और किसानों की चीज किसानों को वापस हो जाएगी।
जी।
है आज क्यों चुप्पी साधे बैठे? क्योंकि जो है प्रियंका गांधी आ गई तो उनका अपनी दादी के साथ की तरह से चेहरा मिलता जुलता है, तो जो है भाई हम इस पे आ, प्रियंका गांधी को दूसरी इंदिरा गांधी समझ लें और बस जी, अरे प्रियंका जी मेरे साथ आई, मेरे बगल में बैठी, उठी, हमारे साथ खाना खा लिया तो भाई हो गया भाई।
जी।
तो अरे इस पे पिघलो मत किसानों, तुम लोग को अगर अभी भी सुबह है, अभी अंधेरा नहीं हुआ, अभी रात नहीं हुई है, अभी भी उजाला है, उस उजाले में आज भी जाग जाओ और आज उठा करके रिट याचिका दायर कर दो, जो तुम लोगों की जमीनों पे जो है प्रियंका और वाड्रा ने और प्रियंका वाड्रा के पति जो वाड्रा है उसने जो कब्जा कर रखा है और या राहुल गांधी ने जहां पर किया हुआ है, वो सब इनसे वापस वसूलो।
तो मैं आपसे जानना चाहूँगा कि राहुल गांधी जो हैं, उनका कहना है कि ये जो किसान बिल है अगर ये वापस नहीं होता तो रेहड़ी पटरी वाले बेरोजगार हो जाएंगे, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
रेड़ी पटरी वालों से और किसान से जो है कोई मतलब ही नहीं है, दोनों ही जो है छत्तीस के आंकड़े पर है समझ लीजिए।
जी।
और जो है रेड़ी पटरी वाला कहाँ से बेरोजगार हो जाएगा? क्या वो किसान का जो है अन्न खरीदता है? क्या वो किसान से गेहूं खरीदता है, चावल खरीदता है या कुछ और चीज़ें खरीदता है? किसान आंदोलन अपनी जगह है और जो है रेड़ी पटरी अपनी जगह है। रेड़ी पटरी वाले जो है वो डेली लगाते हैं।
जी।
किसान का ये है जब किसान की फसल उगती है उसके बाद में जो है किसान अपनी फसल को बेचने के लिए जो है वो जाता है। सरकारी महकमे में जाता है या वो अपने आड़तियों के माध्यम से भेजता है, बेचता है।
जी।
इस समय आपको बताऊं, किसान की आवश्यकता खेतों में है क्योंकि गन्ना की फसल कट रही है, ठीक है, और भी जो है दूसरा खेतों में पानी लग रहा है, वो आगे की खेतों की तैयारियां भी कर रहे हैं कि आगे जो फसल उन्हें उगानी है उसके लिए वो घास फूस हटाना ये सब काम कर रहे हैं।
जी।
कोई भी किसान किसान आंदोलन में नहीं मौजूद है, वहाँ सिर्फ और सिर्फ बिचौलिए मौजूद हैं, वहाँ सिर्फ और सिर्फ आढ़ती मौजूद हैं, वहाँ सिर्फ और सिर्फ कुछ गुंडा एलिमेंट्स मौजूद है, गुंडे तबके के लोग मौजूद हैं, जो जो है किसी भी आंदोलन में आपको पता ही है कि आंदोलन को भड़काने का, आंदोलन में जो है गुंडागर्दी फैलाने का, आंदोलन में जो है मारपीट को जो है अंजाम देने का काम करते हैं।
मैम, प्रियंका गांधी कुछ दिन पहले सहारनपुर में रैली करती है और वहाँ जैसे सोनिया गांधी ने सीए के वक्त रामलीला मैदान से मुसलमानों को भड़काया था कि अपना वो छिन जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। अब इन्होंने कहना शुरू कर दिया कि ज़मीन का मामला है, पीछे मत हटना, हम तुम्हारे साथ खड़े हैं, जब तक बिल वापस ना हो तब तक पीछे मत हटना। इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, सोनिया गांधी हैं या प्रियंका गांधी हैं या राहुल गांधी हैं, ये इन तीनों के सब जवान चलती है। इन तीनों को ये नहीं मालूम है कि आगे क्या है। ये बीज बोए हुए सब कांग्रेस के ही है, बीज बोए हुए सोनिया गांधी के ही है, है?
जी।
जब तब आपने क्यों नहीं, साठ साल में आपने क्यों नहीं किसानों के लिए कुछ कर दिया था? तब किसान कितनी हत्याएं, आत्महत्या करता रहता था, ठीक है जी।
जी।
आए दिन सुनो, फला जगह किसान ने आत्महत्या कर ली, फला जगह किसान पेड़ में लटक करके मर गया, फला जगह किसान ने अपने को आग लगा लिया। क्यों आप उस समय आपने क्यों नहीं किया था? आज बीजेपी आई तो बीजेपी के टाइम पे जो है हर एक को किसान दिख रहा है, हर एक को किसान की जो है दुख दर्द याद आ रहे हैं।
जी।
उस समय किसान का दुख दर्द नहीं याद आया था। उस समय जब आप यूरिया बेचते थे तो यूरिया में जो है आप आ, कितनी कीमत वसूल करते थे, आपको वो नहीं याद आता था, है?
जी।
अब आपको किसान दिख रहा है, किसान की भुखमरी दिख रही है, किसान का आ, हर चीज नजर आ रही है। अरे इस तरह की हरकतों को करना बंद कर देना चाहिए। है?
मैम, सत्तर साल से कांग्रेस रही, आपने जैसा बताया, पर उसके बावजूद अभी तक किसानों का भला तो हो नहीं पाया, कहीं देखा नहीं हमने भला होते हुए, गरीबों का भला।
कभी नहीं। हाँ।
अभी भी कांग्रेस का यही नारा है कि हम गरीबों का गरीबी हटाएंगे देश से। अगर सत्तर साल से तो तब गरीबी क्यों नहीं हटी? और जब मध्य प्रदेश में आए थे ये लोग, सरकार बनी थी कांग्रेस की, तो इन्होंने कहा था हम किसानों का कर्ज माफ करेंगे। राजस्थान में सरकार बनी तब वहाँ पे कहा कि हम वहाँ पे किसानों का कर्ज माफ करेंगे, पर इतने साल हो गए इस सरकार बने हुए राजस्थान में और मध्य प्रदेश में बन के दोबारा टूट गिर भी गई सरकार, पर कर्ज माफ नहीं हुआ अभी तक किसानों का वहाँ।
देखिए, अगर इनको कर्ज माफ करना होता किसानों का, तो जहां जहां इनकी सरकार बनी थी क्या ये संसद में नहीं बैठती हैं?
जी।
हैं? क्या ये संसद में उस कानून को नहीं पास करा सकती थी? क्या अपोजिशन वाले नहीं इस तरह के करते हैं? बहुत कुछ करते हैं।
जी।
अगर अपोजिशन चाह जाए तो। और फिर बीजेपी की सरकार थी, बीजेपी की सरकार किसानों के लिए पीछे हटती नहीं, ठीक है जी।
जी।
और अगर ये बीजे बीजेपी की सरकार से मिलके बातचीत करते, संसद के दोनों सदनों में जो है बिल आराम से पारित होता और आपको बता दूं कि किसानों का कर्ज माफ हो जाता।
जी।
लेकिन इनको चाहिए नहीं। अगर ये अभी ऐसा कर देंगे तो फिर राजनीति इनकी कैसे चलेगी? ये इनका फंडा है जी।
जी। मैम, मोदी जी ने साफ साफ संसद में कहा था कि जो मनमोहन सरकार बिल लाने वाले थे वही हम लेके आए, वही चीज़ें हैं। और आपको तो हम हम गर्व करना चाहिए कि मनमोहन जी जो चाहते थे वो बिल हमने पास कर दिया। तो फिर आखिरकार जब वही सब चीज़ें तो क्यों आखिरकार किसानों को भड़काया जा रहा है कि ज़मीनें छीन ली जाएंगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, एमएसपी हट जाएगी। एमएसपी पर भी मोदी जी ने साफ बोल दिया कि एमएसपी है, थी और रहेगी।
बिल्कुल सही है, जो एमएसपी रेट है आपका वो एमएसपी रेट तो चल ही रहा है। वो तो कि उन्होंने नहीं कहा कि हम वो एमएसपी रेट हटा रहे हैं, बदल रहे हैं।
जी।
और दूसरी बात है, आप लोग एफसीआई को, सरकार को पहले भी आप देते थे, एफसीआई के गोडाउनों में ही आपके अनाज जाते थे और तो कहीं नहीं जाते थे।
जी। जी जी जी।
तो फिर इसमें उन्होंने क्या गलत बोल दिया? ठीक है, आप अगर जो है उन्होंने यहाँ तक का जो है आपको बताऊं, मोदी जी ने खुला ये बोला कि आप अगर इनको नहीं किसी को बेचना चाहते तो आप खुद ले जा कर के वहां बेच सकते हैं, तो आप उस पर क्यों नहीं खड़े हो रहे हैं? वो लोग कोई किसान नहीं वो कर रहा, ठीक है।
जी।
आप डायरेक्ट कांटेक्ट में जो है क्या है, किसान टू पर्सन, ठीक है जी।
जी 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 जी।
अगर आपको लेना है या मान लीजिए मुझे खरीदना है और आप किसान हैं, तो मैं और आप डायरेक्ट एक दूसरे से कांटेक्ट करके सामान ले सकते हैं, ठीक है जी।
जी। मैम, जब 26 जनवरी को जो घटना हुई लाल किले पर और दिल्ली में, उसके बावजूद उसके बाद जितने भी विपक्ष के लोग हैं, किसान नेता, सब कहने लगे कि बीजेपी के लोगों ने ये सब चीज़ें करी हैं, बीजेपी के लोगों ने करा, बीजेपी के आदमियों ने करवाया है। और पर जब जो दंगाइयों को पकड़ा गया उनको छुड़ाने के लिए तो कांग्रेस वकील लगा रही है। अगर बीजेपी के लोग हैं तो कांग्रेस वकील क्यों लगा रही है?
देखिए, हमेशा विपक्ष के जो भी लोग होंगे, ठीक है, मान लीजिए शासन मैं कर रही हूँ, ठीक है, अब हमारे चार दोस्त भी हैं तो चार दुश्मन भी हैं।
जी। जी।
दुश्मन तो नहीं मुझे अच्छी आंखों से देखेगा, दुश्मन तो मुझे पसंद नहीं करेगा जी।
जी।
दुश्मन सोचेगा अरे इतने सालों से तो हम राज कर रहे थे और जो है हमारा जो है रोजी रोटी छिन गई, हम जो आज तक इतनी बड़ी बड़ी गठरियां जो है नोटों की इटली और वहाँ भेजा, फ्रांस भेजा करते थे, वो हमारा सब रह गया।
जी।
अब हमारी कमाई तो रुक गई, अब हम करें क्या? तो इसलिए जो है विपक्ष तो आगे आकर के उल्टा सीधा बोलेगा ही, विपक्ष का काम होता है उल्टी सीधी जो है आपको क्रिटिसाइज करेगा।
जी।
तो आप समझ लीजिए कि कौन क्या कर सकता है क्या नहीं कर सकता है। तो सत्तर साल में कांग्रेस ने क्यों नहीं कर दिया था? काम कांग्रेस भी तो कर सकती थी।
जी, जी, बिल्कुल।
यदि यदि मनमोहन सिंह जी वाला काम जो है अब ये कर रहे हैं मोदी जी, तो ये तो काम कांग्रेस भी कर सकती थी।
जी।
कांग्रेस ने बहुत सारे चीज़ें जो भी सोचा बनाया या जिसको जो है उन्होंने ये कि हम अब ये करें वो करें है, और जब अगर बीजेपी कर दे रही है तो आप कह रहे हैं ये काम तो हम कर देते। अरे आप ज़्यादा कुछ नहीं जाइए, राम मंदिर का जो ताला था आज तक कांग्रेस ने क्यों नहीं खुलवा लिया था? नेहरू जी के समय लगा था, उसको तो खुलवाया जा सकता था।
जी।
नेहरू जी ने क्यों बोला अरे ताला लगा लगा रहने दो, घिसते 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 घिस जाएगा, है? इसका क्या मतलब होता है? अरे आप प्रधानमंत्री थे, भारत के थे, है? भारत का प्रधानमंत्री मतलब एक भारत एक घर है और उसका सबसे बड़ा आप गार्जियन हो। आप तो एक मिनट लगाते ताला खुलवाने में, आपको कोई बोल नहीं सकता था।
जी।
उस टाइम तो कोई सत्ता विपक्ष था नहीं, उस समय बिल्कुल कोई विपक्ष नहीं था।
जी, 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 बिल्कुल।
विपक्ष तो बाद में बैठा है, ठीक है, जनता पार्टी और ये सब तो बाद में जनसंघ बनी, जनसंघ से जनता पार्टी, जनता पार्टी से जो है अब भारतीय जनता पार्टी बनी, तो इस तरह से हुआ। लेकिन जो है तब आपने क्यों नहीं खुलवाया? बाद में जो है क्या हुआ था, तब किसान सोचे कि अरे भाई ये तो हमारा बड़ा वेलविशर है, ये है वो है, वो भी आ, किसान क्या और बाकी लोग भी जो है आस पड़ोस के सब इकट्ठा करके लोगों को ये ले करके आए, लोग आए, ठीक है।
जी।
अब इन लोगों को ये नहीं पता है, सीधे साथ किसान बहुत सीधा इंसान होता है, किसान को अपनी खेती बाड़ी से मतलब होता है, अपने पेड़ पौधों से मतलब होता है और अपने किसी चीज़ से मतलब नहीं होता है। उसको धुन है कि मुझे अन्न उगाना है तो अन्न उगाना है, ठीक है। धरती का सीना चीर करके वो अन्न उगाता है, बहुत मेहनत करता है, रात दिन खेत में मेहनत करता है, हम सब कुछ उसका मानते हैं।
जी।
लेकिन किसान की आड़ में टिकैत भी अपनी रोटी सेक रहे हैं, ठीक है जी। टिकैत को भी तो बैठना है सांसद में, पार्लियामेंट में टिकैत को भी तो बैठना है, तो टिकैत वो रोटियां सेक रहे हैं।
जी, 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 जी।
ये लोग ये नहीं समझ रहे हैं, ये लोग समझ रहे हैं उसने रो दिया, अरे दस बार तो हम भी रो के दिखा दें या हमारे मोदी जी भी रो के दिखा दें, हैं? तो क्या जो है मोदी जी के पीछे सारी दुनिया वो हो जा रही है? अरे जिसको उनके संग होना है वो उसके संग होगा, मोदी जी के संग जिसको नहीं होना है उसको अगर नाक पकड़ के भी रगड़ा के बोल दो कि भाई मोदी जी के साथ दो तो नहीं देगा, ठीक है।
जी। मैम मेरा आखिरी सवाल है आपसे कि खालिस्तान की एक चीज़ निकल के आएगी, ये जो आंदोलन है, इसमें खालिस्तान का कहीं ना कहीं खालिस्तानियों का हाथ है, जो खालिस्तान की चाह रखते हैं मन में उनका हाथ है। क्योंकि रिहाना को फंडिंग जिस कंपनी ने करी उसके मालिक की वीडियो भी निकल के आई कि वो साफ साफ, मोहम्मद धलीवाल उसका नाम है, उसने साफ साफ कहा है कि किसान आंदोलन भले ही खत्म हो जाए पर जो खालिस्तान का आंदोलन है वो जारी रहेगा। तो कहीं ना कहीं अब स्पष्ट हो रहा है कि ये किसान आंदोलन की आड़ में खालिस्तान का आंदोलन किया जा रहा है।
बिल्कुल सही बात है। ये किसान, मैंने अभी इससे पहले भी आपको कहा था कि खालिस्तानी झंडा वहां पर लहराया है, ठीक है।
जी।
किसान आंदोलन नहीं है, किसान आंदोलन की आड़ में दूसरा आंदोलन चल रहा है, जिसमें जो है कुछ गुर्गे हैं जो लोग ये काम कर रहे हैं और फंडिंग वास्तविकता में इनको जो है बाहर से हो रही है, ठीक है।
जी।
और इसमें जो है पाकिस्तान तो खुद ही फक्कड़ है, गरीब है, ठीक है, भीख मांगने वाला है, इसको सऊदीया से आ रही है फंडिंग, उसके अलावा और भी जगह से इनको फंडिंग आ रही है।
जी जी जी।
उसके साथ साथ में निकम्मा, नकारा, बदतमीज, और हम आगे आपको क्या क्या बता दें उसके बारे में कि जिसको कहते हैं दोगला, देशद्रोही, ये ऐसे लोग, केजरीवाल नाम उसका है, ठीक है जी।
जी। जी।
केजरीवाल ने इन लोगों की गाड़ियों में पेट्रोल डलवाया है, कूपन दिए हैं, ये अंदर से भी उस, इसका उससे ज्यादा काला है। ये दोगला बंदा दोगले लोगों का साथ देता है और इसने खालिस्तानियों का साथ दिया बाकायदा कि तू पेट्रोल डलवा के आतंक कराने में शर्म इसको नहीं आई।
जी।
तेरी दिल्ली थी, तू दिल्ली का जो है सीएम था, तू दिल्ली का सीएम, एक दिल्ली का मालिक माना जाता है, तू अपनी ही दिल्ली में दंगा करा रहा है, तू अपनी ही दिल्ली में जो है लाल किले पे कब्जा करवा रहा है। लाल किले पे कब्जे का मतलब दिल्ली में कब्जा, ठीक है।
जी।
ये इस गंदे इंसान ने करवाया। और जो है इसकी जगह अगर हमारे योगी जी होते तो लाल किले पे चीरा फाड़ी करवा देते, समझे ना।
जी। जी जी।